ग्रीटिंग एवरीवन, आज हम स्टार्ट करेंगे टेंथ क्लास की जो पोएम है Tale Of Custard The Dragon. ये हमारी HBSE में भी है और ये हमारी CBSE में भी है, ठीक है। तो इसको हम स्टार्ट करेंगे और इसमें ये प-, जो समरी है बिल्कुल इजी वे से करवाई गई है, बिल्कुल मैंने अपने अच्छे तरीके से, बड़े आसान तरीके से और इतनी, अ, सिंपल लैंग्वेज में है कि हर बच्चा इसको लर्न कर सकता है। तो ये दोनों के लिए कंफर्टेबल रहेगी, HBSE और CBSE के टेंथ क्लास के बच्चों के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Come on the point. Poem है The Tale Of the Custard The Dragon, ठीक है। टेल मीन कहानी, the custard, ठीक है ना, कस्टर्ड की कहानी है, द जो ड्रैगन है, ठीक है। इसकी समरी और पोइट है इसके ऑडन नेस, ठीक है, ये पोइट है इसके ऑडन नेस, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं इसमें, यहाँ से देखिए। This is a comical poem, this is a comical poem written by Auden Nash, ठीक है, ऑडन नेस के द्वारा लिखी गई है। It is a written in the form, ठीक है, it is written, ये लिखी गई इन the form, form है ना एक रूप में, फॉर्म में किसके, ऑफ the ballad. Ballad होती है जो गा के, ए, लिखी जाती है, गाई जाती है poem, that is the ballad. This is the type of poem, poem की टाइप है ये। तो it is written in the form of the ballad, ये बैलेड की टाइप में लिखी गई है। बेलिंडा यहाँ पे करेक्टर है, ठीक है, बेलिंडा जो है करेक्टर है। और इसमें देखिए करेक्टर तीन चार है, बेलिंडा है, इंक है, ब्लिंक है, मस्टर्ड है, ठीक है, तो ये और डॉग है, ठीक है, ये सारे उनके नाम है ये। तो Belinda a young lady, Belinda जो है कि लेडीज का नाम है। In the little white horse house, जो लिटिल एक वाइट से हाउस में रहती है, विद हर फोर पेट, उसके फोर पेट हैं, किसके, बेलिंडा के, बेलिंडा के फोर पेट हैं। वो कौन कौन से पेट हैं देखते हैं हम। The pet वर इंक, एक पेट का नाम है उसका इंक। इंक क्या है, आ लिटिल ब्लैक कीटन, एक छोटा सा कीटन है, बिल्ली का बच्चा, जिसका नाम क्या नाम है, इंक। क्लियर। फिर है ब्लिंक, ब्लिंक क्या है, आ लिटिल ग्रे माउस, एक छोटा सा ग्रे कलर का माउस है, उसका नाम क्या है, ब्लिंक। ठीक है, आप ध्यान से देखिए, करेक्टर भी आपके साथ के साथ इसमें एडजस्ट होते चलेंगे, तो आप समझते रहिए। तो मस्टर्ड है आ येलो डॉग, एक मस्टर्ड क्या है कि येलो डॉग है, उसका नाम क्या है, मस्टर्ड, ठीक है। And Custard a little pet, और एक कस्टर्ड क्या है, एक लिटिल पेट ड्रैगन है, जो ड्रैगन है बड़ा हा, उसका नाम है कस्टर्ड। तो Ink, Blink and Mustard, Ink, Blink and Mustard. Ink कौन है, इंक है यहाँ पे, जैसे मैंने पीछे बताया था, इंक है एक लिटिल ब्लैक कीटन है, और ब्लिंक क्या है, एक माउस है, और मस्टर्ड क्या है, एक ड्रैगन है। तो boasted of their bravery, boasted of होता अपनी ढींगे मारना, अपनी बड़ाई करना। ऑफ their bravery, bravery मैंने बहादुरी, अपनी बहादुरी की वो ढींगे आंकते हैं, बड़ाई करते हैं अपनी कि हम बहुत बहादुर हैं।
They often made fun of the Custard, वो प्राय कस्टर्ड पर अपना मजाक करते हैं। किसके ऊपर? कस्टर्ड जो ड्रैगन है उस पर अपना मजाक करते हैं। फॉर his cowardice, cowardice होता है उसकी कायरता, उसकी कायरता के लिए उस पर क्या करते हैं वो मेड फन, मजाक करते हैं उसका। किसका? कस्टर्ड का। और कस्टर्ड कौन है बच्चों? ड्रैगन, ठीक है। तो ड्रैगन पर का वो जो है मजाक करते हैं। कौन? इंक, ब्लिंक, ठीक है, और <clears throat> अब मस्टर्ड। अब आगे है one day a pirate break, pirate होता है एक डाकू, एक जो पायरेट है वो ब्रेक इनटू ब्रेक होता है सेंध लगा कर आना, मतलब घर को तोड़ कर आना। ब्लिंडास, तो ब्लिंडास के घर में सेंध लगाई उसने, किसने? के पायरेट ने। पायरेट एक डाकू होता है। तो ही हैड पिस्टल, उसके हाथ में पिस्टल थी, इन his both hand, अपने दोनों हाथों में क्या लिए हुए था वो? पिस्टल। आफ्टर सीइंग, देखने के बाद, इंक ब्लिंक, इंक और ब्लिंक, इंक कौन है यहाँ पे? इंक बताता कीटन, ब्लिंक माउस और मस्टर्ड, ठीक है, जो ड्रैगन, मस्टर्ड, मस्टर्ड कौन है यहाँ पे? मस्टर्ड यहाँ पे डॉग है, येलो डॉग। रन अवे, वो भाग गए थे कहाँ पर? इन फियर, डर के मारे भागे। कौन भागे? इंक, ब्लिंक और मस्टर्ड, ठीक है। किसको देख के? पायरेट को देख के। दे हाइड देमसेल्फ, उन्होंने अपने आप को छिपा लिया। हाइड मीन छिपाना, उन्होंने अपने आप को छिपा लिया। But Custard faces the pirate, but Custard, लेकिन कस्टर्ड ने फेसेस मुकाबला किया किसका? पायरेट का। ब्रेवरी, बहादुरी से, बहादुरी से का मुकाबला किया। एंड किल्स, उसको मार देता वो। So Belinda was very much happy, और ये देख के बलिंडा बहुत खुश हो जाती है। और विद कस्टर्ड, कस्टर्ड से बहुत खुश हो जाती है। एंड एम्ब्रेंस हिम, एम्ब्रेंस होता है गले लगाना। फिर बलिंडा क्या करती है, उसको गले लगाती है। जब वो मार देता है वो पायरेट को, तो बलिंडा खुश होकर उसको गले लगा लेती है। द अदर पेट, जो दूसरे पेट हैं, ऑल्सो डांस, वो डांस करते हैं विथ जॉय, बड़ी खुशी के साथ। बट सून आफ्टर, सीगरी क्या होता है कि they were again boasting of their bravery, boasting of their bravery, boasting होता है ढींगे मारना। दोबारा से वो ढींगे मारते हैं किसकी? अपनी बहादुरी की। और जो बलिंडा है, so Belinda, so she gave all her care for Ink, Blink and Mustard, और इसलिए जो बलिंडा उनकी बातों में आ जाती है और गेव ऑल हर केयर, अपना पूरा ध्यान लगाती है इंक में, ब्लिंक में और मस्टर्ड में। इंक कौन है दोबारा से बता रहा हूँ मैं, कीटन, ब्लिंक, माउस और मस्टर्ड क्या है, एक येलो कलर का डॉग है। एंड लेफ्ट कस्टर्ड, और कस्टर्ड को छोड़ देती है, crying for the nice safe cage, एक अच्छे से पिंजरे में वो उसको चिल्लाता हुआ रोता हुआ उसको छोड़ देती है, ठीक है। तो ये कहानी थी बच्चों उसकी, ठीक है, पूरी समरी है ये जो हमारी पोएम है tale of Custard the dragon, ठीक है। अब मैं इसके क्वेश्चन आपको कराऊंगा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल ऑल इन वन है, जो आप यही क्वेश्चन करना चार पांच, इसमें से बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। कोई आ भी गया तो इन्हीं में से बन जाएगी, ये भी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है आपकी, ठीक है। तो चलिए मैं इसको पलटता हूँ और पलट के आप देखिए यहाँ पे मैं अब क्वेश्चन जो है यहाँ पे एडजस्ट करता हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसकी।
देखिए आपको दिखाई दे रहे होंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, ऑल इन वन मैंने लिख रखा, ऑल इन वन कोई भी आए इन्हीं में से बनेंगे। तो क्वेश्चन बनता है where did Belinda live, Belinda कहाँ रहती है, विच एनिमल लिव्ड विद, उसके साथ कौन कौन से एनिमल रहते हैं। तो इसका आंसर आएगा समरी, मतलब जो मैंने आपको समरी कराई है इस क्वेश्चन का आंसर समरी में है, आप समरी लिख सकते हैं अगर ये आपका थ्री फोर फाइव मार्क्स में आ जाता है तो, ठीक है। और छोटा आता तो छोटा बना के आप लिख सकते हैं। अब ने-, नेक्स्ट बात करते हैं what did they say about their bravery, ये भी आप पूरा का पूरा समरी में से बनेगा। आफ्टर पायरेट डेथ, पायरेट की मौत के बाद जो है वो क्या अपनी ब्रेवरी की गाथा गाते हैं, ठीक है। अब देखिए मस्टर्ड सेड, मस्टर्ड कहता है कि that he would have been twice brave. तो मस्टर्ड क्या कहता है कि वो डबल जो है, ट्वाइस, ट्वाइस में डबल, डबल बहादुर है, तो बहुत ज़्यादा बहादुर है वो। कहता है if he had not got nervous, कहता अगर वो नर्वस नहीं होता ना, उदास नहीं होता, नर्वस नहीं होता, भयभीत नहीं होता, तो वो डबल पावरफुल है, ठीक है, डबल बहादुर है। तो इंक एंड ब्लिंक, और इंक और ब्लिंक कहते हैं कि that they had been there three time brave. तो इंक और ब्लिंक कहते हैं कि वो तीन गुना बहादुर हैं, एज ब्रेव एज ही, कि उससे वो तीन गुना बहादुर हैं। कौन कहते हैं? इंक ब्लिंक कहते हैं कि वो जो मस्टर्ड है कहता है मैं तुमसे तीन गुना बहादुर हूँ, तीन गुना हम बहादुर हैं, दोनों बोलते हैं वो, ठीक है। तो ये अपनी बोस्टिंग करते हैं, अपनी ब्रेवरी की बातें करते हैं। अगर क्वेश्चन आपका ये आए तो आपने उसका ये आंसर लिखना है, और इसकी लैंग्वेज भी बड़ी ईजी है, ठीक है। और मैं साथ के साथ समझा रहा हूँ और पढ़ते ही आपको लर्न भी हो जाएगी। अब नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन रहेगा next, how did they say their admiration for the dragon after the death of the pirate. तो how did they से, वो क्या कहते हैं, देयर एडमायरेशन, अपनी तारीफ में क्या कहते हैं, फॉर द ड्रैगन, ड्रैगन के लिए, आफ्टर द डेथ, मौत के बाद, ऑफ द पायरेट, पायरेट की मौत के बाद वो अपनी एडमायरेशन में वो क्या कहते हैं, कैसे बोलते हैं, ठीक है, वो उन्होंने क्या कहा है। तो दे बिकम वेरी हैप्पी, वो क्या हो जाते हैं, बहुत खुश हो जाते हैं। Mustard licked the Belinda, Mustard क्या करता है, बलिंडा को लिक करता है, चाटता है। एंड एम्ब्रेंस हिम, मतलब उसे अपने प्रेम जताता हो और उसे एम्ब्रेंस होता है, गले लग जाता है उसके। और Ink and Blink jumped around him, और इंक और ब्लिंक जो है उसके चारों तरफ जो है कूदते हैं फिर, ठीक है, अपनी खुशी को जाहिर करने के लिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how did animal make fun of the dragon. जो एनिमल्स हैं वो कैसे मजाक करते हैं ड्रैगन का। They laughed at the dragon, वो ड्रैगन पर हंसते हैं।
Belinda tickle the dragon, Belinda जो है टिकल में गुदगुदी करना, गुदगुदी करती किसको करती है, ड्रैगन को, वेरी हार्ड, जोर जोर से। सी ट्वीज हिम, वो उसको परेशान करती है। इंक, ब्लिंक और मस्टर्ड कॉल्ड हिम पेरसिवल, मतलब उसको क्या है, पेरसिवल बोलते हैं, ठीक है, जैसे डरपोक टाइप का होता है पेरसिवल। तो they sat in the red wagon, वे जो हैं बैठ जाते हैं रेड वैगन में, and laughed at the dragon, और ड्रैगन पर जोर जोर से वो हंसते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है how did Custard prove, how did Custard prove to be the brave, जो कस्टर्ड है वो किस प्रकार से प्रूव करता है बहादुर बनने का, when the pirate केम, जब पायरेट आता है तो क्या बहादुर बनने की कोशिश, बहादुर बनने का प्रूव करता है, वो सिद्ध करता है। तो Custard jumped and snorted, Custard जो है कूद जाता है और स्नोटेड, स्नोटेड होता है नाकों से आवाज़ करना, लाइक आ इंजन, एक इंजन की बात ही गुर्राता है, यानी ये नाकों से आवाज़ करता है। She struck the pirate, वो एकदम स्ट्रक होता है आक्रमण करना, अटैक भी लिख सकते हैं यहाँ पे, वो टकराना भी होते हैं, वो टकराता है पायरेट से विथ his tell, यानी उसको अपनी पूंछ मारता है, पूंछ से उसको हिट करता है। लाइक आयरन, एक आयरन की भांति, ठीक है, लोहे की भांति, लोहे की छड़ की भांति अपनी पूंछ मारता है। There were different sound of the clatter, clank and jangle, देखिए अलग अलग आवाज़ आती है, क्लैटर में टकराने की, क्लैंक जैसे कोई धातु टकराती है, जंगल कोई आवाज़ आती है गिरने की, तो ठीक है ऐसी आवाज़ें आती है। और ही अटैक द पायरेट, वो पायरेट पर अटैक करता है एज द रोबिन, जैसे रोबिन की भांति, अटैक अ वॉर्म, जैसे एक रोबिन जो है, एक वॉर्म होता है कीड़ा, जैसे कीड़े पर अटैक करता है एक रोबिन पक्षी, ऐसे ही जो ड्रैगन था उसने उस पायरेट पर अटैक किया, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन रह गया बच्चों, इसका जो इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएंगे आपके, this is my guarantee, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, how did the pirate react when the dragon attacked him, तो how did the pirate react, pirate कैसे रिएक्ट करता है व्हेन ड्रैगन अटैक्ड हिम, जो ड्रैगन उसके ऊपर अटैक करता है तो पायरेट कैसी प्रतिक्रिया करता है। The pirate looked at the dragon, जो पायरेट है वो ड्रैगन की तरफ देखता है, विद एन ओपन माउथ, एक खुले मुंह को की तरह, ठीक है, खुले मुंह से उसकी तरफ देखता है। She took some wine, वो कुछ वाइन लेता है, फ्रॉम his pocket, अपनी पॉकेट से कुछ वाइन निकालता है। She fired to bullet, फिर वो दो गोली चलाता है, बुलेट भी नहीं गोली, फायर मैंने यहाँ पे चलाना, दो गोली चलाता है। But they did not hit the dragon, लेकिन वो गोली जो है ड्रैगन को नहीं लगती, जब वो दो गोली चलाता है वो ड्रैगन को नहीं लगती, ठीक है। और the dragon attacked him, dragon उसके ऊपर अटैक करता है, एंड स्वेलोड हिम, स्वेलो मैंने निगल जाना, वो ड्रैगन को जो ड्रैगन जो है उस पायरेट को निगल जाता है और उसका वो अंत हो जाता है, ठीक है। तो ये थे क्वेश्चन बच्चों जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस पोएम के, और इनसे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। आप इनको लर्न करिए अच्छे तरीके से, इनसे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा और समरी को लर्न करिए। कुछ भी अगर मान लो एक दो पॉइंट आ भी जाता तो हंड्रेड परसेंट इन्हीं में से आपके क्वेश्चन बन जाएंगे, बना के जो आप उसको लिख सकते हो, ठीक है। Thank you.